नमस्ते स्टूडेंट्स, मैं B S Upadhyay visual effect computer division के ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज हम लोग टॉपिक टैली की एक अलग टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है इन्वेस्टमेंट। टैली की जो भी टॉपिक्स पढ़ाए गए हैं जिसमें अट्ठाईस ग्रुप का आपके बारे में बताया गया कि टैली के अट्ठाईस ग्रुप का क्या इस्तेमाल होता है और उन अट्ठाईस ग्रुप को प्राइमरी और सब ग्रुप के बारे में आपको बताया गया कि इनका इस्तेमाल अकाउंट्स के नेचर में कब कब कहाँ कहाँ करना चाहिए। बिलिंग करते समय हमें क्या अकाउंट्स का टैली में आकर आप काम कर रहे हैं या कहीं भी आप किसी प्रकार का अकाउंट मेंटेन कर मेंटेन कर रहे हैं, ये ट्वेंटी एट ग्रुप के बारे में आपको जानना आते जब तक ये जानकारी नहीं रहेगा तब तक आप कोई काम टैली पे नहीं कर सकते या अकाउंट का काम कर ही नहीं सकते हैं आप। तो इसमें मैंने अट्ठाईस ग्रुप के बारे में आपको समझा दिया था। आज जो एक ग्रुप बचा हुआ है जिसका नाम है इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट क्या होता है? इन्वेस्टमेंट का मतलब निवेश होता है। जब एक व्यापारी बिजनेस स्टार्ट करता है तो अपना कुछ पैसा भविष्य में रिजर्व करके रखता है। जैसे मैंने आपको रिजर्व में सरप्लस से समझाया है, अगर उस वीडियो को नहीं देखा तो ध्यान से देखिएगा रिजर्व का इस्तेमाल कैसे करना है। उसी तरीके से कुछ पैसा ऐसा होता है जो भविष्य में दस साल, पाँच साल, दो साल या दस साल के लिए इन्वेस्ट कर देता है, जिससे कंपनी को एक फीडबैक अलग मिलता है कि भाई कल हमें दस साल बाद कुछ पैसे की जरूरत पड़ जाती है। इसमें शॉर्ट टर्म पैसा भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जिससे कंपनी की एक फीडबैक अच्छी मिलती है। भविष्य में कंपनी को नया बिजनेस स्टार्ट करना होता है तो वो पैसा वहां से रिफंडेबल कर सकता है। जैसे आप एल आई सी करते हैं किसी चीज़ को, तो एल आई सी इन्वेस्टमेंट में नहीं आता है। ये हमारे इन्वेस्टमेंट का सबसे बड़ा है एफ डी, यानी इसका नाम है फिक्स्ड डिपॉजिट। फिक्स्ड डिपॉजिट एक जिसको बोलते हैं सावधि जमा पर ब्याज, यानी आप सावधि खाता बोलते हैं, जो एक लॉन्ग टाइम के लिए हर बैंक आपको दो साल के लिए, दस साल के लिए अपना पैसा इन्वेस्टमेंट करने पर आपको इंटरेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा देकर आपको उसका आपका इनकम ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट आपको प्राप्त होता है। तो ये पैसा होता है, मान लीजिए आपके पास सौ रुपये है तो सौ रुपये में से आपने मान के चलिए कि आप पचास रुपये का अपना धंधा स्टार्ट किए, पचास रुपये में पच्चीस रुपये अपने रिजर्व रिजर्व में रख दीजिए और पच्चीस रुपये का इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। इन्वेस्टमेंट कहाँ कहाँ करना आपको, आप एफ डी कर दीजिए दस परसेंट उसमें से, फिर आपने उसमें से पाँच परसेंट रिकवर ये क्या नाम है रेकरिंग में डाल दीजिए। रेकरिंग का मतलब होता है जिसमें छोटे छोटे फिगर में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा लगा दीजिए या शेयर मार्केट में कुछ बॉन्ड लगा दीजिए। तो ऐसे इन्वेस्टमेंट करने पर पच्चीस परसेंट इन्वेस्टमेंट करने पर आपका बिजनेस की लाइफ टाइम, अगर बिजनेस को सक्सेसफुल करना है, बिजनेस को ग्रोथ इनकम करना है और बिजनेस को एक बिजनेस से दस बिजनेस खड़ा खड़ा करना है, तो इन्वेस्टमेंट में सबसे पहले किसी व्यापारी को सारा अगर बिजनेस स्टार्ट करना है तो कुछ पैसा इन्वेस्टमेंट खाते में डाल दीजिए। तो टैली में अगर आप एफ डी कर दीजिए या रिकरिंग में डाल दीजिए या म्यूचुअल फंड में डाल दीजिए या शेयर मार्केट में कुछ पैसा इन्वेस्ट कर दीजिए, तो इनका नेचर ऑफ हेड्स, अकाउंट्स का हेड क्या होगा, इन्वेस्टमेंट होता है, इसको निवेश खाता कहते हैं।
तो अभी स्टूडेंट हमारे अट्ठाईस ग्रुप आपने नहीं देखा है तो सभी अट्ठाईस ग्रुप को ध्यान से पढ़िए, देखिए। एक एक अकाउंट्स का बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बिलिंग करते समय चाहे कहीं इंटरव्यू देने जा रहे हैं या किसी पर्पज से आप कहीं बिलिंग कर रहे हैं, ज़्यादातर इसमें से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और अकाउंट बिना इन अट्ठाईस ग्रुप के अकाउंट मेंटेन करना इम्पॉसिबल है। तो आज हमारा ये अट्ठाईस ग्रुप का वीडियो कंप्लीट होता है। अगले हम नए वीडियो बारे में बात करेंगे जिसका नाम है बाउचर। हम बाउचर के बारे में बताएंगे बाउचर क्या होता है, बाउचर कितने प्रकार के होते हैं। तो आज हम धन्यवाद, आज हम वीडियो समाप्त करते हैं। तो वीडियो अगर समझ में आया है तो उसको लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।